Hello everyone, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको Off Shoulder Top के कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी। तो इसके लिए मैंने डेढ़ मीटर कॉटन का कपड़ा लिया है और इस कपड़े की विड्थ है 44 इंचेस। तो यहाँ पे पहले हमें कपड़ा फोल्ड करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे कपड़े को फैला के रख दिया है और इसको दो पार्ट्स में रखा हुआ है। अब ये हमारे टॉप की जो है वो लेंथ आएगी। तो इसकी लेंथ मैंने यहाँ पर 24 इंच की ली है और यहाँ पर ये कपड़े की विड्थ है, यानी कि टॉप की विड्थ जो आएगी वो मैंने यहाँ पर ये 26 इंच की ले रखी है। अब हमें इसको बिल्कुल सेंटर से विड्थ वाइज फोल्ड कर देना है। अब मैं इसको आपको थोड़ा सा नज़दीक से दिखा देती हूँ। तो देखिए यहाँ पर टॉप की ये लेंथ है। तो लेंथ किस हिसाब से लेनी है आपको, देखिए जितनी भी आपको टॉप की रेडी लेंथ चाहिए उससे आप ढाई इंच ज़्यादा लीजिए। जैसे मुझे टॉप की लेंथ चाहिए 21 एंड हाफ इंच की, तो उससे ढाई इंच ज़्यादा यानी कि 24 इंच की मैंने यहाँ पर लेंथ ली है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये साइड ओपन है और यहाँ पे जो कपड़ा है वो हमारा चार पार्ट्स में रखा हुआ है, चार फोल्ड में है और यहाँ से फोल्डेड वाली साइड है, ऊपर से ओपन है और यहाँ नीचे से भी ओपन वाली साइड है। अब ये जो मेरी तरफ को ओपन वाली साइड है, यहाँ से अंदर को हमें दो इंच पे एक निशान लगाना है। अब इस पॉइंट से नीचे की तरफ को हमें आर्म होल के लिए निशान लगाना है। तो जितना भी नॉर्मल आर्म होल आप कुर्ती या टॉप में रखते हैं उससे पॉइंट सेवन फाइव इंच ज़्यादा लेना है, यानी कि पौना इंच ज़्यादा। तो मैं साढ़े छः इंच का आर्म होल रखती हूँ, तो उसमें पॉइंट सेवन फाइव इंच मैंने ज़्यादा लिया तो आया सेवन पॉइंट टू फाइव इंच। तो सेवन पॉइंट टू फाइव इंच पे मैंने आर्म होल के लिए निशान लगाया और नीचे की तरफ से भी मैं दो इंच पे यहाँ पे निशान लगा ले रही हूँ। अब इन दोनों पॉइंट्स को हमें स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है और इस नीचे वाले पॉइंट को बाहर की तरफ पे ज्वाइन कर देना है। अब हम यहाँ पर आर्म होल का कर्व बना लेंगे। तो ये मार्किंग यहाँ पे पूरी हो चुकी है। अब यहाँ पे सेम मार्किंग के ऊपर हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये आर्म होल की कटिंग मैंने कर ली है और अब ये जो पार्ट हमारा इसको संभाल के रख देना है, इसको हटाना नहीं है। तो ये टॉप वाले पार्ट की कटिंग हो गई है और अब मैं इसके लिए स्लीव्स की कटिंग करूँगी। तो स्लीव्स की कटिंग के लिए मैंने यहाँ पे कपड़े को फैला के रखा है और दो पार्ट्स में कपड़ा रखा हुआ है और दोनों तरफ की स्लीव्स के लिए तो ये चारों ओर से ओपन है कपड़ा यहाँ पे। और ये जो है ये स्लीव की लेंथ है। तो स्लीव की लेंथ मैंने यहाँ पर 18 इंच की ली है, यानी कि जितनी भी आपको स्लीव की रेडी लेंथ चाहिए आप उसमें दो इंच एक्स्ट्रा लीजिए। जैसे मुझे 16 इंच की लेंथ चाहिए रेडी लेंथ, तो मैं यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ, यानी कि 18 इंच ले रही हूँ। और ये स्लीव की विड्थ है, यानी कि स्लीव की विड्थ मैंने यहाँ पर 20 इंच की ली है। अब हमें इसको विड्थ वाइज एक बार सेंटर से फोल्ड कर देना है। तो ये मैंने इसको फोल्ड कर दिया। मैं थोड़ा सा आपको नज़दीक से दिखा देती हूँ।
तो यहाँ पे देखिए जो हमने आर्म होल कट किया था टॉप में से, उसको हमें यहाँ ये स्लीव की ओपन वाली साइड में रखना है इस तरह से मिलाते हुए, और ये जितना भी आया सेम इतने के ऊपर कटिंग कर लेनी है। तो देखिए यहाँ पे स्लीव का जो आर्म होल है वो भी मैंने यहाँ पे कट कर लिया है। और अब ये जो इसका बॉटम वाला पार्ट है स्लीव का, यहाँ से अंदर की तरफ को दो इंच पे हमें एक निशान लगाना है और इस पॉइंट को यहाँ आर्म होल वाले हिस्से पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ पर आप देखिए स्लीव का जो बॉटम वाला हिस्सा है, यहाँ पे मैंने लाइन को थोड़ा सा ऊपर रोक दिया है। तो ये नीचे से ऊपर को लगभग 1.25 इंच ऊपर पे मैंने रोका है। अब इस पॉइंट को हमें बाहर की तरफ को ऐसे करके खींच के निशान लगाना है। देखिए अब सेम मार्किंग के ऊपर ही आप इसकी कटिंग भी कर लीजिए। तो ये हमारी स्लीव की कटिंग पूरी हो चुकी है और ये दोनों तरफ की स्लीव हमारी यहाँ पे बनके तैयार हो गई है। और अब इन दोनों पार्ट्स में से हमें एक पार्ट को अलग हटा लेना है और दूसरे को इसी तरह से बिछा के रख देना है। अब ये स्लीव के बॉटम को हमें फोल्ड करना है। तो ये बॉटम वाले हिस्से को मैं थोड़ा सा आपको नज़दीक से दिखा देती हूँ। तो देखिए ये जो नीचे कॉर्नर है, यहाँ से ऊपर की तरफ को हमें ढाई इंच यानी कि 2.5 इंच पे निशान लगाना है। और इसके बाद ये जो हमने अभी निशान लगाया है, यहाँ तक हमें कपड़े को ऐसे करके फोल्ड कर देना है। इससे ज़्यादा फोल्ड नहीं करेंगे, सिर्फ इस पॉइंट तक हम कपड़े को फोल्ड करेंगे। और उसके बाद आप इसको अच्छे से प्रेस से दबा लीजिए। तो ये मैंने फोल्ड कर दिया। अब ये जो फोल्डेड वाली साइड है बॉटम में, यहाँ से ऊपर की तरफ को हमें लगभग 0.25 इंच यानी कि थोड़ा सा हमें दो पॉइंट तक का निशान लगाना है। और आप एक पेन की मदद से यहाँ पर इसमें पूरे में निशान लगा लीजिए इस तरह से। अब ये जो लाइन हमने यहाँ पर खींची, इस लाइन के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। तो मैंने आपको सिलाई लगा के दिखा देती हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस लाइन के ऊपर सिलाई लगा ली है। अब हमें क्या करना है, इसका जो बचा हुआ यहाँ पर मार्जिन वाला कपड़ा है, इसको भी आधा इंच अंदर को फोल्ड करना है और ऐसे करते हुए हमें इसको डबल फोल्ड कर लेना है। तो ये भी मैंने डबल फोल्ड कर लिया। अब इसके ऊपर भी हम कोने कोने पे सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने भी यहाँ पे कोने कोने पे इसमें सिलाई लगा ली है। अब साइड से जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा हमारा यहाँ पे बच रहा है, इसको हमें कट करके अलग कर लेना है। ये मैंने कट कर लिया है। अब हमें अपने हाथ की जो गोलाई है इसको मेजर करना है, इसमें इलास्टिक लगाना है। तो ये मैं इलास्टिक ले रही हूँ और इसकी इलास्टिक की जो चौड़ाई है वो है पॉइंट टू फाइव इंच की और इसकी जो लंबाई है वो जहाँ तक भी आपकी स्लीव आ रही है ना, वहाँ पे अपने हाथ में इस तरह से गोलाई में इलास्टिक को रखिए और उससे एक इंच ज़्यादा हमें लेके इसको कट कर लेना है। अब सेम इसी तरह से हमें एक पार्ट और कट कर लेना है दूसरे तरफ की स्लीव के लिए। तो सेम Measurement का मैंने दूसरा पार्ट भी कट कर लिया है। अब एक पिन की मदद से हमें इलास्टिक को, ये जो नीचे वाला हिस्सा है ना स्लीव का, जो बॉटम वाले में नीचे वाला अंदर वाला है, इसमें हमें एक कोने से इलास्टिक को डालना है और दूसरी तरफ से बाहर निकाल देना है।
तो ये इलास्टिक मैंने डाल लिया है। अब इलास्टिक के कोने को हमें स्लीव के कोने के साथ इस तरह से मिलाना है और इसमें भी सिलाई लगा के इसको सिक्योर कर लेना है। तो एक तरफ मैंने सिलाई लगा ली है, सेम इसी तरह से दूसरे कोने पे भी हमें यहाँ पर बॉटम और इलास्टिक को मिलाते हुए इसमें भी सिलाई लगा लेनी है। अब हमें इलास्टिक को इस तरह से खींचना है जिससे जो गैदर्स हैं हमें बिल्कुल बराबर बराबर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। अब देखिए ये स्लीव की उल्टी साइड है और ये पीछे को स्लीव की सीधी तरफ है। तो सीधी तरफ को हमें इसको पलटना है और पलटने के बाद ये जो स्लीव का साइड वाला हिस्सा है, आर्म होल के नीचे वाला हिस्सा, यहाँ पर हमें आधा इंच की दूरी पे इसमें सिलाई लगा लेनी है। तो कैसे सिलना है देखिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसमें यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अब ये स्लीव को हमें सीधी तरफ को पलट लेना है। तो सीधी तरफ से ये स्लीव कुछ इस तरह से दिखेगी। बॉटम में यहाँ पे इलास्टिक लग गया है। अब मैं इसका जो टॉप वाला पार्ट है उसको बनाऊंगी। तो ये मैंने यहाँ पे अपना टॉप वाला पार्ट लिया हुआ है और इसको भी मैं ओपन करके रख दे रही हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये दोनों पार्ट्स एक दूसरे के ऊपर हैं और दोनों की सीधी तरफ एक दूसरे के मुँह करते हुए होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने मिलाते हुए रखा। अब हमें इसका जो साइड वाला हिस्सा है, आर्म होल के नीचे वाला, यहाँ पर दोनों तरफ पे स्ट्रेट सिलाई लगा लेनी है यहाँ नीचे बॉटम तक। तो ये नीचे जितना भी कपड़ा है नीचे तक आप इसमें सिलाई लगा लें। तो मैं आपको इसमें सिलाई लगा के दिखा देती हूँ। तो देखिए इसके दोनों साइड पे मैंने आर्म होल के नीचे की तरफ पे नीचे तक सिलाई लगा ली है। अब हमें क्या करना है, इसका जो बॉटम वाला पार्ट है इसको भी फोल्ड करके यहाँ पे इलास्टिक लगाना है। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा नज़दीक से दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर भी नीचे से ऊपर की तरफ को हमें ढाई इंच पे एक निशान लगाना है। जैसे हमने स्लीव का बॉटम वाला पार्ट फोल्ड किया था, सेम वैसे ही इसको भी करना है। तो ढाई इंच पे मैंने निशान लगाया। अब इस पॉइंट तक के कपड़े को हमें यहाँ पर फोल्ड कर देना है और फ्रंट और बैक दोनों तरफ पे हमें ढाई इंच तक के कपड़े को फोल्ड करना है। तो ये पूरी गोलाई में मैं इसको फोल्ड कर रही हूँ इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको फ्रंट और बैक दोनों तरफ पे फोल्ड कर दिया है। अब इसमें और अच्छी फिनिशिंग के लिए आप इसके ऊपर प्रेस कर दीजिए। तो मैंने प्रेस भी कर लिया है यहाँ पर। अब देखिए ये जो बॉटम वाला पार्ट है, यहाँ से ऊपर की तरफ को हमें 0.25 इंच की दूरी पे हमें एक सिलाई लगानी है, जैसे हमने स्लीव में लगाई थी, और फिर ऊपर वाले पार्ट को डबल फोल्ड कर देना है। तो देखिए यहाँ पर हर 0.25 इंच की दूरी पे चाहे तो आप एक निशान लगा सकते हैं जैसे हमने स्लीव में लगाया था, लेकिन मैं यहाँ पर इसी तरह से इसमें थोड़ी थोड़ी दूरी पे इसमें सिलाई लगा रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसमें 0.25 इंच की दूरी पे सिलाई लगा दिया है पूरी गोलाई में। उसके बाद इसका जो एक्स्ट्रा बचा वाला कपड़ा है इसको हमें डबल फोल्ड कर देना है। सेम उसी तरह से करना है जैसे हमने स्लीव में डबल फोल्ड किया था। तो इसको डबल फोल्ड किया और इसमें भी यहाँ पे कोने कोने पे सिलाई लगा लेनी है।
लेकिन ये नीचे वाली सिलाई में हमें यहाँ पे थोड़ी सी जगह छोड़ देनी है जहाँ से हम इलास्टिक को इंसर्ट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने थोड़ी सी ओपनिंग इसमें रख दी है। अब यहाँ पे मैंने पूरी गोलाई में इसमें सिलाई लगा ली है, देख सकते हैं यहाँ पे ओपनिंग छोड़ी हुई है। अब हमें इसमें इलास्टिक लगाना है। तो इलास्टिक का Measurement कैसे लेना है वो बता देती हूँ। तो देखिए जहाँ तक भी आपके टॉप की लंबाई आ रही है आप वहाँ पर इलास्टिक को इस तरह से पूरी गोलाई में रखिए और मेजर कर लीजिए कि आपको इस पर कितना आ रहा है, कहाँ पर आपको कंफर्टेबल हो रहा है। तो जितना भी आएगा उससे एक इंच ज़्यादा हमें लेना है। यहाँ पर मैंने इलास्टिक लिया है और इलास्टिक की जो चौड़ाई है वो मैंने पॉइंट टू फाइव इंच की ली है और इसकी लंबाई मैंने यहाँ पर 29 इंच की ले रखी है। अब एक पिन की मदद से हमें इस ओपनिंग से इलास्टिक को एक तरफ से डालना है नीचे वाले में हिस्से में और दूसरी तरफ से बाहर निकाल देना है। तो ये इलास्टिक मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अब इलास्टिक के जो दोनों कोने हैं उन दोनों को एक दूसरे के ऊपर इस तरह से मिलाते हुए रखना है और उसमें सिलाई लगा लेनी है। तो इसमें चार पांच बार सिलाई लगा लीजिए जिससे इलास्टिक अच्छे से अटैच हो जाएगा। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा ली है। अब इलास्टिक को हमें कपड़े के अंदर को डाल देना है और जो ओपनिंग हमने छोड़ी थी इसमें हमें सिलाई लगा के इसको बंद कर देना है। अब हमें इलास्टिक को इस तरह से खींचना है जिससे जो गैदर्स हैं वो बिल्कुल बराबर बराबर बंट जाएंगे। तो देखिए इसके कमर वाले हिस्से में भी यहाँ पर मैंने इलास्टिक लगा लिया है और नीचे अच्छे से डिज़ाइन बन गया है एक। अब हमें यहाँ पर इसके आर्म होल में स्लीव को ज्वाइन करना है। तो मैं थोड़ा सा नज़दीक से आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने स्लीव ली हुई है और दोनों के आर्म होल्स हमें एक दूसरे के साथ ज्वाइन करने हैं। तो यहाँ पर आप एक चीज़ देख सकते हैं, जो स्लीव मैंने ली है उसको मैंने सीधी तरफ को करके रखा हुआ है और ये जो टॉप वाला पार्ट है ये मैंने रॉन्ग साइड यानी कि उल्टी तरफ को करके रखा हुआ है। अब हमें ये स्लीव को उठाना है। स्लीव का जो बॉटम वाला पार्ट है इलास्टिक वाला, उसको आप उठाइए और जो हमारा टॉप वाला है उसके दोनों पार्ट्स के बीच में आर्म होल वाले हिस्से से नीचे की तरफ को इसको डाल दीजिए और बस दोनों पार्ट्स के यानी कि स्लीव और टॉप के आर्म होल को इस तरह से मिलाते हुए रखिए और फिर हमें इसको पूरे को फ्रंट और बैक को मिलाते हुए रखना है और आधा इंच की दूरी पे इस पूरे में हमें यहाँ पर इसमें सिलाई लगा लेनी है। तो ये कैसा सिलना है मैं आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसके आर्म होल में यहाँ पे सिलाई लगा ली है और सेम इसी तरह से हमें दूसरे वाले आर्म होल में भी स्लीव को ज्वाइन कर लेना है। तो मैंने दूसरी तरफ भी सिलाई लगा ली है। अब हमें इस टॉप को सीधी तरफ को पलट देना है।
तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे टॉप को सीधी तरफ पलट दिया और दोनों साइड की स्लीव्स ज्वाइन हो चुकी हैं। अब यहाँ पर देखिए, जिस तरह से हमने यहाँ नीचे बॉटम वाले पार्ट में इलास्टिक लगाया था, सेम उसी तरह से हमें ये टॉप के ऊपर वाले पार्ट में, यानी कि जो नेकलाइन वाला हिस्सा है, यहाँ पर भी सिलाई लगा के इलास्टिक लगाना है। तो देखिए, ऊपर कोने से नीचे की तरफ को हम ढाई इंच पे पहले एक निशान लगाएंगे और फिर ये जो पॉइंट आया है, इस पॉइंट तक के कपड़े को हमें इस तरह से फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद इसको हम प्रेस कर देंगे, जिससे इसमें अच्छे से फिनिशिंग आ जाएगी। तो फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स में जहाँ तक हमने निशान लगाया वहाँ तक मैं इसको फोल्ड कर दूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने जहाँ तक हमने निशान लगाया था वहाँ तक का कपड़ा फोल्ड कर दिया है और अब ऊपर की तरफ से हम पॉइंट टू फाइव इंच की दूरी पे पूरी गोलाई में सिलाई लगा लेंगे और फिर Bache hue kapdo को डबल फोल्ड कर देंगे। जिस तरह से हमने अभी थोड़ी देर पहले जो बॉटम वाला पार्ट डबल फोल्ड किया और स्लीव्स को फोल्ड किया, उसी तरह से इसमें भी इलास्टिक लगाना है। तो इलास्टिक हमें किस हिसाब से लेना है वो मैं बताती हूँ। तो देखिए, इलास्टिक को आप अपने पूरे कंधे के वाले हिस्से पे इस तरह से गोलाई में करके रखिए और जहाँ तक भी आपको कंफर्टेबल हो रहा है वहाँ से एक इंच ज़्यादा का इलास्टिक हमें कट करना है। तो मैंने यहाँ पर अपने Measurement के अकॉर्डिंग 33 इंच लंबा इलास्टिक कट किया है और इस इलास्टिक की जो चौड़ाई है वो मैंने यहाँ पर पॉइंट टू फाइव इंच की ली है। अब इस इलास्टिक को मैं इसके जो शोल्डर वाला हिस्सा है टॉप में पूरी इसमें लगा दूंगी, जैसे हमने बाकी जगह पे लगाया था। तो देखिए, इसके शोल्डर वाले हिस्से में मैंने इलास्टिक लगा दिया है और ये टॉप बनके हमारा तैयार हो गया है।